आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। बात कर रहे हैं GST के इतिहास की, बात कर रहे हैं GST के वर्तमान की और बात करेंगे GST के भविष्य की। तो अगर हम GST के इतिहास की बात करें तो बहुत सारे लोगों को ये बात पता है कि भाई जो हमारा GST था वो 1 जुलाई 2017 से आ गया था पूरे इंडिया में और 8 जुलाई 2017 से, ठीक है ना, ठीक है, 8 जुलाई 2017 से पूरे इंडिया में आ गया था और 1 जुलाई 2017 से जम्मू एंड कश्मीर को छोड़ के पूरे इंडिया में आ गया था। लेकिन बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन रहती है कि भाई जब GST आया तो जो हमारा, ठीक है ना, संविधान था उसे चेंज क्यों करना पड़ा। तो अगर मैं आपको दिखाऊं कि जो इंडिया के अंदर GST की बात शुरू हुई वो 2000 से होनी शुरू हुई थी, जब अटल बिहारी वाजपेयी जी हमारे प्राइम मिनिस्टर थे, लेकिन आ नहीं पाया। फिर उसके बाद 2006 में जब कांग्रेस की सरकार थी तब बात हुई, और यहाँ तक कि जो हमारे उस टाइम फाइनेंस मिनिस्टर थे पी चिदम्बरम जी, उन्होंने कह भी दिया था कि 1 अप्रैल 2010 से हम GST लगा देंगे, लेकिन तब भी GST नहीं आया। फिर 2014 में जब अगेन बीजेपी की गवर्नमेंट आई तो तब उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल को अमेंडमेंट करने वाला बिल लेकर आए, लेकिन इसका जो बिल नंबर था वो 122 बिल नंबर था, ठीक है। लेकिन जब एक्ट बना तो एक्ट बनते समय ये हो गया 101। तो यहां पर आप लोगों को कंफ्यूजन होती है कि सर यहां पर बिल नंबर 122 था, एक्ट जो बना 101 हुआ, ऐसा क्यों हुआ? तो हमेशा इस चीज को याद रखना कि ऐसा नहीं होता। अभी 14 फेब गया है, बहुत लोगों ने प्रयास करा होगा, प्रपोजल डाला होगा, लेकिन सारे प्रपोजल एक्सेप्ट थोड़ी हो जाते हैं। इसी तरीके से जब भी कोई एक्ट बनता है, संविधान में अमेंड होता है, तो पहले हमारा क्या होता है, बिल होता है, ठीक है, लोकसभा राज्यसभा से फिर प्रेसिडेंट की एसेंट मिलती है। तो सारे जो बिल होते हैं वो कानून नहीं बनते, इसलिए इनकी नंबरिंग में डिफरेंस है, ठीक है। अब आप देखो कि 2016 में, ठीक है ना, ये हमारा क्या बन गया जी, ठीक है, हमारा एक्ट बन गया। तो जब 2016 में एक्ट बन गया, आया 17 से था, लेकिन जो ये कॉन्स्टिट्यूशन एक्ट बना उसके अंदर लिखा हुआ था कि GST काउंसिल भी होगी। तो फिर पहली GST काउंसिल की मीटिंग हुई 2016 में, और अभी जो 18 फरवरी को मीटिंग है, ठीक है, पहली GST काउंसिल की मीटिंग हुई 2016 में, और अब हम 2023 में फरवरी में खड़े हैं, तो 49 GST Council meeting है, ठीक है ना। तो 49 बार GST Council meeting हो चुकी है और ये ऐसे ही चलती रहेगी।
इसमें चेंजेस होते रहेंगे। तो अगर आपको ये सारे चेंजेस सीखने हैं तो हमारा एक बैच आ रहा है, ठीक है, 19 फरवरी से काउंसिल की मीटिंग होगी, नेक्स्ट डे से हमारा बैच है, जिसमें जो काउंसिल की मीटिंग में होगा, जो बजट में होगा, वो सारी चीज़ें बताएंगे, लाइव बैच होगा। अगर आपने इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं कराया तो करा ले इसमें रजिस्ट्रेशन। इसी तरीके से अगर कोई बच्चा CA इंटर कर रहा है तो उसे पूरा ब्रीफ पता होना चाहिए कि क्या है क्या नहीं है, तो हम सारी चीज़ें बताते हैं, तो वो CA इंटर के एग्जाम के लिए भी हेल्पफुल है। तो अगर आपको CA इंटर में एनरोल कराना है तो उसमें भी करा सकता है। तो हम यहाँ पर बात कर रहे थे किसकी, कि भाई हिस्ट्री में क्या हुआ। तो हिस्ट्री में आप देखोगे तो 2016 में, ठीक है, पहली GST Council की मीटिंग हुई, लेकिन कब हुई? जब पहले हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट बन गया, पास हो गया, क्योंकि उसी में तो लिखा हुआ था GST Council की मीटिंग होगी। इसके बाद क्या हुआ, मार्च 2017 में GST Council ने, क्योंकि GST Council में स्टेट के भी लोग होते हैं और सेंट्रल के भी लोग होते हैं, तो उन्होंने सारे एक्ट बनाकर आपको दे दिए कि हाँ जी ये एक्ट हमने आपको बनाकर दे दिए, अब आप क्या करो, इसे पास कर लो। तो हुआ क्या, फिर मार्च 2017 में ये एक्ट जो थे, ठीक है, इन्होंने रिकमेंड करे कि भाई ये सारे एक्ट हैं, ठीक है, सारे के सारे एक्ट अप्रैल में पास हो गए, सेंट्रल ने पास कर दिए क्योंकि काउंसिल ने बना के दिए, उन्होंने लोकसभा राज्यसभा दोनों में ये एक्ट पास हो गए। उसके बाद अब रूल्स की बारी थी, मई 2017 में GST Council ने रूल्स दे दिए कि भाई ये सारे रूल्स आप बनाओ। इसके बाद क्या हुआ, फिर स्टेट्स को सारे एक्ट को एक्सेप्ट करना था, तो 30 जून से पहले ही सारी स्टेट्स ने सारे एक्ट को एक्सेप्ट कर लिया, अपने यहाँ भी एक्ट बना दिया, ठीक है, बिल्कुल कॉपी पेस्ट उसका, ठीक है, लेकिन जम्मू एंड कश्मीर ने नहीं बनाया। तो 1 जुलाई को जब GST लॉन्च हुआ तो पूरे देश में हुआ, लेकिन जम्मू एंड कश्मीर में नहीं हुआ। तो जम्मू एंड कश्मीर में कब हुआ? 8 जुलाई को, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर ने 8 जुलाई को अपनी स्टेट्स में ये लागू किया। तो अगर आप ये जर्नी देखोगे तो ऐसा नहीं है कि कोई भी चीज़ एक दिन में बन जाती है। यहाँ पर इंडिया ने कब से कोशिश करी? 2000 से, 17 साल लग गए उसे GST को आने में, फिर भी GST परफेक्ट नहीं। उसके बाद भी लगभग 50 GST Council की मीटिंग हो गई उसे सुधार करने में। तो अगर आपको अपने जीवन में कई बार ऐसा लगता है कि यार कुछ कमी है, तो कमी हर चीज़ में है। कई बार आपको लगता है कि समय लग रहा है, तो आप मानो कि कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। और अगर मैं आपको बता दूं तो हमारा इंडिया इस चीज़ में बहुत पीछे है, क्योंकि पहला जो GST था एक तरीके से वो 1954 में फ्रांस ने लगा दिया था।
और हमारे को GST लगाने में 2017 आ गए। 160 कंट्री पहले से ही GST लगा चुकी थी किसी ना किसी तरीके से हमसे पहले। तो ऐसा नहीं है, GST के आने के बाद बहुत सुधार हुए, बहुत चीज़ें शॉर्ट आउट हुई। हम इंट्रोडक्शन के चैप्टर में सारी चीज़ें करेंगे पहली क्लास के अंदर, चाहे वो हमारी CA इंटर की क्लास हो चाहे लाइव कोर्स हो। तो अगर आपको पूरा डिटेल समझना है, मतलब GST के इतिहास से लेकर GST का पूरा भविष्य समझना है, क्योंकि भविष्य में सारा मैटर अब लिटिगेशंस का होगा, तो आप हमारे इस कोर्स को जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। ये हमारा संडे से स्टार्ट हो रहा है और जो अपने एग्जाम को क्लियर करना चाहते हैं वो CA इंटर वाला कोर्स ज्वाइन कर लें। आशा करता हूँ आपको ये GST का इतिहास और GST का जो करंट है वो आपको क्लियर हो गया होगा। परसों GST काउंसिल की मीटिंग है तो उसमें भी डिस्कशन होगा, तो हम सारी यूट्यूब पे वीडियो बनाते रहेंगे और आपको लाते रहेंगे, और जो हमारा कोर्स होगा हम उसमें भी ये सारी चीज़ें करते रहेंगे, ठीक है। भविष्य आपको बता ही दिया कि भविष्य बहुत अच्छा है अभी, ठीक है। लिटिगेशन में अभी भी GST में बहुत पैसा है। तो आशा करते हैं वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे शेयर करना, वीडियो में कमेंट डालकर बताना कि आपको कैसा लगा GST का इतिहास, ठीक है। इस वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं। Thank you for watching.